बालन, तुम बहुत शरापी जुके हैं, चलो घर, चलो मैं तुम्हें डॉप कर देती हूँ वो भी है क्या, वो राहुल, क्या तुम्हें कभी समझने की कोशिश कि तुम्हारी पसंद, तुम्हारा पैशन कभी जानने की कोशिश किय उसने सब की तरह तुम भी एक सेफ और सिक्यूर फ्यूचर ढून रही हो ना लड़कियों को लाइफ में स्टेबिलिटी चाहिए डू यू नो मेरे लिए राहूल बनना कितना आसान है कभी भी कभी भी मैं अपने पापा के बिजनेस जॉइन कर ले था पर मैं अपनी तरह से लाइफ जीना चाहता था पर मैं तुम्हारे सामने तो लूजर ही था ना पड़ाय एंड ओरिजनेल उस दिन तुमने कहा था ना कि तुम अपने पैरेंट्स की तरह फालतू प्यार में विश्वास नहीं करती प्यार तब से अब तक प्यार ही है शिला तुम भी कही ना कहीं रोमैंटिक ही हो इसलिए तुमने अपने पैरेंट्स को ऐसा गिप दिया तुमें उससे पूछना होगा कि जब तुम उस पुराने स्कूटर पर बैठी थी तो तुम कितनी खुश हुई थी क्या राहूल की स्पोर्ट्स कार में वो बात है राहूल उसका नाम ही कितना कॉमन है हर हिंदी फिल्म में शारुक का यही नाम होता है क्लाइमेक्स में हिरोईन राहूल को ही मिलती है तो बालन के साथ कोई हिरोईन कैसे आएगी कल सुभ़ ठीक दस बज़े हो मैं तुम्हारे घर उस पुराने स्कूटर में बैठ के आऊंगा अगर तुम में कट्स होगा अगर तुम ओरिजनल हो तो इस विलन के साथ आना इस बालन के नायर के साथ आना है है कि ट्राव इंटर्व्यू के सारा तो कहान जा रहा है तुझे कहीं और शिफ्ट होने की जरूरत Son timber stitch तक चाय सकताने कि तक कहाने रह सकता है यह और हम भी पैशने वा यार मैं अब जा रहा हूँ कहां जा रहा है मन्जिल का तो पता नहीं वो सकता है नौर्थ जाने वाली ट्रेन में बैठ जाओँगा बस जा रहा हूँ पता है यह अजीब है पर अब इस शेहर से दूर चला जाओँगा तेरी चौप का क्या हुआ मोबाइल और इंटरनेट के बिना शांती से कुछ पल बिताना चाहता हूँ इस शेहर में मेरा बस तू ही तो है उमर कैलिफोनिया जाने के बाद तो तू भी बिजी हो जाएगा चल फिर गुड लग तू बहुत सक्सेस्फुल होगा मेरे दोस्त और तेरे उपर वहां की मॉडल्स और डॉलर्स दोनों परसेंगे तुझे ड्रॉप कर देता हूँ नहीं मैं चला जाऊँ होगे क्या मेरी एक हेल्प करेगा यह स्कूटर शीला को दे दे चल बाई